हमारी बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में दो बड़े सुपरस्टार्स हैं जिन्हें नेशनल अवार्ड मिल चुका है। ये ऐसे सुपरस्टार हैं जो एक्टिंग के दम पे अपनी छाप छोड़ते हैं और हर एक कैरेक्टर को वो आजमाते हैं। वर्सेटाइल एक्टर्स हैं। मैं बात कर रहा हूं Ajay Devgan साहब और Akshay Kumar साहब की। दोनों ही वर्सेटाइल एक्टर हैं, दोनों ही अलग अलग तरीके की फिल्में करते हैं दोस्तों। दोनों ने ही COMEDY फिल्मों में अपना हाथ आजमाया है और दोनों ही सक्सेसफुल रहे हैं। लेकिन after very long period of time दोनों फिर से COMEDY जॉनरा में वापस आ रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं राहुल भोज, स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल में। बात करना चाहता हूं Ajay Devgan जी और Akshay Kumar जी के बारे में। 2019 दोनों के लिए ही बहुत अलग रहा है। जहां पर Ajay Devgan साहब की टोटल धमाल से शुरुआत होती है, वहीं Akshay Kumar जी की जो शुरुआत होती है वो केसरी से होती है। Akshay Kumar के अगर आप फिल्मों के ग्राफ देखेंगे दोस्तों तो COMEDY जॉनरा थोड़ा कम हो गया था। ज़्यादातर सोशल मैसेज की फिल्में या फिर एक्शन फिल्म आ गई थी बीच में, और COMEDY का तड़का जिसके लिए खिलाड़ी कुमार मशहूर थे अपनी कॉमिक टाइमिंग को लेकर, वो थोड़ा सा हमें कम देखने को मिल रहा था। लेकिन फाइनली 2019 में वो COMEDY में फिर से वापस आ रहे हैं और उसके बाद आने वाली उनकी फिल्में कुछ कुछ COMEDY ही होने वाली है। फॉर एन एग्जाम्पल आपको अगर मैं बता दूं तो good news आने वाली है जो कि COMEDY प्लस नॉर्मल सिचुएशन पे बेस्ड है। वहीं दूसरी तरफ जो उनकी film all and all comedy film आ रही है वो housefull 4 है। और वहीं 2020 में उनकी कंचना पार्ट 2 आ रही है, मतलब कंचना का रीमेक आ रहा है। सो ऐसे में खिलाड़ी कुमार तो अपने COMEDY जॉनरा में उतर गए हैं। वहीं बात करता हूं Ajay Devgan साहब की। बादशाहों जैसी इंटेंस फिल्म करने वाले, सिंघम, सिंघम 2, सिंघम रिटर्न्स, मतलब ऐसी फिल्म करने वाले अब फिर से दोस्तों एक COMEDY जॉनरा में आए हैं और वो है टोटल धमाल। टोटल धमाल में हम जानते हैं कि बॉक्स ऑफिस पर छप्पर फाड़ कमाई की है 2019 में इस फिल्म ने, और Ajay Devgan साहब को फिर से कॉमिक जॉनरा का एक बहुत ही प्रॉमिसिंग चेहरा बना दिया है। वहीं अगर मैं बात करूं तो उनकी जो दूसरी ऑल एंड ऑल फिल्म है 2019 की, वो भी फुल ऑन COMEDY होने वाली है, जो कि है de de pyaar de। और वो trust me it will be the definitely a blockbuster film in 2019। So ऐसे में हमारे खिलाड़ी कुमार और Ajay Devgan को पता चल चुका है कि COMEDY जॉनरा भी अच्छा है और COMEDY जॉनरा को भी मोर एंड मोर एक्सप्लोर करना चाहिए। दोस्तों आपको कैसी लगती है इन दोनों की COMEDY, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बने रहिए मेरे साथ क्योंकि मैं राहुल भोज आपको पल पल की अपडेट्स देता रहूंगा।